Hello friends, welcome to my YouTube channel KL study. Friends, MP varg 2 science की ये हमारी प्रैक्टिस सेट वाली क्लास फोर रहेगी, ठीक है, जिसमें हम प्रैक्टिस सेट फोर यहाँ पर करेंगे। तो इससे पहले हमने हमारा पूरा ब्रह्मांड वाला टॉपिक पूरी तरीके से आपको डिटेल से करवा दिया था। तो जिसने भी वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर पहले उन्हें देखिए, इसके बाद आप ये प्रैक्टिस सेट लगाएंगे तो आसानी से आपको सारी चीज़ें समझ आएंगी। और यहाँ पर पूरा विश्लेषण आपको देते हैं। तो ये केवल पंद्रह क्वेश्चन नहीं है, इन क्वेश्चनों के माध्यम से आपके सारे क्वेश्चन जितने भी बनते हैं कवर हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा प्रैक्टिस सेट चार है। इससे पहले हमने जो प्रैक्टिस सेट थ्री किया था उसमें ग्रह से जितने भी क्वेश्चन बन सकते थे वो सारे हमने आपके साथ शेयर किए थे। आज हम देखेंगे आपके जो अन्य सौरमंडलीय पिंड होते हैं, जैसे उल्का क्या होती, धूमकेतु क्या होते हैं, इनसे जो क्वेश्चन बनते हैं वो हम यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। तो आइए क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स से स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर दिया है क्वेश्चन कि चंद्रमा की तरह कलाएं, एक आ, किसी का कमेंट्स आया था, उसने पूछा था कि चंद्रमा की तरह कलाएं किस ग्रह में दिखाई देती हैं। तो आपको बता दें कि ये कलाएं आखिर होती क्या हैं, चंद्रमा की कलाएं। तो जो चंद्रमा है क्या होता है कि यह हमारे पृथ्वी की परिक्रमा कर रहा है, पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है चंद्रमा, ठीक है। और आपसे पूछ ले यदि कि जो चंद्रमा है इसको प्राकृतिक उपग्रह कहा जाता है। तो एक तो आपका होता है प्राकृतिक, मतलब जो प्रकृति की देन है, और एक होते हैं कृत्रिम उपग्रह। जैसे हम आपसे कहते हैं इनसेट, इनसेट एक कैसा उपग्रह है, तो आप कहेंगे कि इसे मानव ने बनाया है, मानव ने निर्मित किया है, ठीक है। तो मानव के द्वारा जो निर्मित किए जाते हैं वो उपग्रह आपके कृत्रिम उपग्रह या मानव निर्मित उपग्रह कहलाते हैं। लेकिन यदि आपसे पूछ ले कि एकमात्र उपग्रह जो प्राकृतिक है वो कौन सा है, तो चंद्रमा है, और यही ऐसा उपग्रह है जहाँ पर आपका जीवन संभव है। तो ये हमने पहले ही डिस्कस कर लिए हैं क्वेश्चन। अब चंद्रमा जो होता है क्या होता है कि यह सूर्य सॉरी पृथ्वी की परिक्रमा करता है, और कभी तो यह पृथ्वी के नज़दीक होता है और कभी यह दूर होता है। तो इसमें जो चमकदार भाग इसका जो हमें दिखाई देता है रात्रि में, उसी को चंद्रमा की कलाएं कहते हैं, और इसमें परिवर्तन होता रहता है। तो अब एक क्वेश्चन बनता है कि चंद्रमा की तरह ही कलाएं किस ग्रह में देखने को मिलती हैं, तो आपको बता दें इसका जो करेक्ट आंसर होगा आपका फर्स्ट बुध ग्रह हो जाएगा। जो बुध ग्रह है यह आपके पृथ्वी की अपेक्षा सूर्य के सबसे नज़दीक स्थित है और यह सूर्य की परिक्रमा कर रहा है, तो सूर्य की किरणें इस पर पड़ती हैं और इसका जो भाग होता है वो भी चमकदार होता है। और आपने पढ़ा है पहले कि जो बुध ग्रह है इसका आकार हमारे चंद्रमा की चंद्रमा के बराबर है। तो आप सोच सकते हैं कि ये ग्रह है और ये उपग्रह है। तो आपको बता दें कि चंद्रमा की तरह जो कलाएं होती हैं या इसी को चंद्र कलाएं कहते हैं, तो किसमें किस ग्रह में दिखाई देती हैं आपके बुध ग्रह में, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं राइट आंसर हो जाएगा आपका बुध। यह पृथ्वी की अपेक्षा सूर्य के नज़दीक स्थित है, इस कारण यह चंद्रमा की भांति चमकदार दिखता है। अर्थात चंद्रमा के चमकदार भाग के घटने और बढ़ने के क्रम को चंद्रमा की कलाएं कहते हैं।
अब आपने पढ़ा होगा, एक तो पूर्णिमा होती है आपकी और एक अमावस्या होती है। तो आपने देखा होगा कि जब आपकी अमावस्या आती है या पूर्णिमा आती है तो पूर्णिमा को आपका पूर्ण चांद दिखाई देता है, ठीक है, और आपकी जो अमावस्या आती है तो ये जो क्रम है वो घटता बढ़ता रहता है। इसी को कहते हैं चंद्रमा की चंद्रकलाएं, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ब्रह्मांड में समस्त कण, ये कण होगा यहाँ पर, ठीक है, थोड़ा सा मिसप्रिंट हो जाता है तो आप उस पर गौर ना करें। ब्रह्मांड में समस्त कण एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, ये हमने पढ़ा था फर्स्ट ही वीडियो जब हमने आपको दिया था ब्रह्मांड का, वहाँ बता दिया था कि जो ब्रह्मांड के जितने भी कण हैं, अब चाहे आपका सूर्य हो, चाहे आपके ग्रह हो, चाहे आपके उपग्रह हो, चाहे आपके उल्का हो, चाहे आपके धूमकेतु हो, या अन्य जितने भी सौरमंडल में पिंड स्थित हैं, वो एक दूसरे को आकर्षित कर रहे हैं। और इस आकर्षण का प्रमुख कारण क्या है, तो इसका प्रमुख कारण है गुरुत्वाकर्षण बल। राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, गुरुत्वाकर्षण बल। और यही बल है जिसके कारण हमारे पूरे ब्रह्मांड की हर एक वस्तु, हर एक चीज़, हर एक पिंड अपने नियत स्थान पर स्थित है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं गुरुत्वाकर्षण बल। और एक क्वेश्चन और बन जाता है कि जो सूर्य है उसको सौरमंडल का मुखिया या हृदय स्थल कहा जाता है, इसका कारण क्या है, तो इसका कारण यही है गुरुत्वाकर्षण बल, ठीक है। अब ये गुरुत्वाकर्षण बल आपको बता दें, मान के चलिए ये हमारा सूर्य होता है और इसके बाद आपके ग्रह आते हैं, बुध होता है, शुक्र होता है, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, ठीक है। तो सूर्य जो है इसके पास अपना गुरुत्वाकर्षण होता है, तो सूर्य बुध को अपनी ओर खींच रहा है, मतलब ग्रहों को अपनी तरफ खींचता है, लेकिन प्रत्येक ग्रह का भी अपना गुरुत्वाकर्षण होता है, तो अन्य ग्रह इसको अपनी तरफ खींच लेते हैं, तो इसका एक नियत स्थान बन जाता है, मतलब इसकी कक्षा नियत हो जाती है। तो यही कारण है कि सौरमंडल में हर एक वस्तु नियत स्थान पर है गुरुत्वाकर्षण बल के कारण, ठीक। नेक्स्ट है प्लूटो ग्रह। तो इससे आपका क्वेश्चन बन जाता है, एक तो क्वेश्चन बनेगा कि जो प्लूटो ग्रह है वो क्या है, मतलब ग्रह है या फिर क्षुद्र ग्रह है या उल्का है या धूमकेतु। तो आपको बता दें कि जो प्लूटो है पहले ग्रह था, पहले हमारे सौरमंडल में नौ ग्रह थे, लेकिन 2006 से जो प्लूटो है उसको ग्रह की श्रेणी से हटा करके बौने ग्रहों की श्रेणी में, जिसे क्षुद्र ग्रह कहते हैं, डाल दिया गया है। क्यों डाल दिया गया है, इसका कारण क्या है, तो आपको बता चुके हैं कारण कि आपको जो आपकी ए यू संस्था होती है, आई ए यू करके जो होती है, तो उसने मतलब तीन कंडीशन रखी थी सामने ग्रह की, ठीक है, कि जो इन तीनों कंडीशनों को फॉलो करेगा वो ग्रह कहलाएगा और जो भी इसको फॉलो नहीं करेगा तो वो ग्रह नहीं कहलाता, नहीं कहलाता, ठीक है। तो ये क्या तीन कंडीशन थी, तो एक तो होता था कि अपनी कक्षा पर दीर्घवृत्तीय गति करना, दूसरे ग्रह की कक्षा को ना काटना, ठीक है। लेकिन जो आपका प्लूटो ग्रह था वो क्या था, आकार में क्या था, यह सबसे छोटा था, मतलब चंद्रमा से भी ये छोटा था, हमारा जो उपग्रह है पृथ्वी का उससे छोटा था, ठीक है। और दूसरा क्या था कि यह जो है बुध ग्रह की कक्षा को काटता था, तो इस कारण से इसको ग्रह की श्रेणी से हटा दिया है। अब इसको ग्रहों में परिभाषित नहीं किया जाता और ना ही ग्रहों में गिना जाता है। तो इसे ग्रह की श्रेणी से कब हटा दिया गया ये भी पूछ सकते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर ऑप्शन फर्स्ट है, चौबीस अगस्त दो हज़ार छः को प्लूटो को आपके इसी को कुबेर कहते हैं, ग्रह की श्रेणी से हटा दिया है। और इसको अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान यूनियन के द्वारा पारित प्रस्ताव के अनुसार प्लूटो ग्रह की श्रेणी में नहीं रखा, इसे बौने ग्रह की श्रेणी में रखा गया है, ठीक है। अब आपसे अन्य भी पूछ सकते हैं कि अन्य जो क्षुद्र ग्रह हैं या अन्य जो बौने ग्रह हैं वो कौन कौन से हैं। तो आपको बताया था, एक तो आपका चेरान होता है, ठीक है, एक सेरेस होता है। तो ये सारी चीज़ें आप पहले ब्रह्मांड वाले टॉपिक को कवर कर लें, इसके बाद क्वेश्चनों के आंसर लगाएंगे तो आसानी से आप आंसर दे पाएंगे। तो ये तो सभी को पता होता है कि दो हज़ार छह में हटाया गया। यदि एग्जैक्ट डेट पूछ लेगा तो याद रखेंगे आप चौबीस अगस्त दो हज़ार छः। नेक्स्ट है, मंगल और बृहस्पति के बीच की दूरी अत्यधिक है। अब आपके ये ग्रह से क्वेश्चन बन जाते हैं। ये है आपका सबसे पहले बुध, बुध के बाद आपका हो जाता है शुक्र, शुक्र के बाद आपकी पृथ्वी, पृथ्वी के बाद आपका मंगल, और मंगल के बाद यहाँ पर आपके क्षुद्र ग्रह स्थित होते हैं, फिर यहाँ पर आपकी बृहस्पति आता है, ठीक है। तो यही पूछा है कि मंगल और बृहस्पति के बीच की दूरी बहुत अधिक है और इस क्षेत्र में हजारों छोटे बड़े पिंड स्थित हैं। यह पिंड सूर्य का चक्कर लगा रहे हैं, तो उन्हें क्या कहा जाता है? तो आपको बताया था कि मंगल और बृहस्पति ग्रह के बीच में आपके जो पिंड स्थित हैं उन्हें कहा जाता है आपका ग्रहिकाएं। देखो अब इस तरीके से ऑप्शन दिए गए हैं, अब आप यहाँ पर कंफ्यूज हो सकते थे। तो आपकी ग्रहिकाएं कह दें या लघु ग्रह कह दें, लघु ग्रह कह दें या आपके बौने ग्रह कह दें या आपके क्षुद्र ग्रह कह दें या इसी को एस्ट्रॉयड कहते हैं इंग्लिश में, ठीक है। तो इंग्लिश नाम याद रखेंगे, एस्ट्रॉयड कहते हैं, ठीक है। तो जो मंगल और बृहस्पति के बीच में स्थित हैं छोटे छोटे पिंड जो सूर्य की परिक्रमा कर रहे हैं वो क्या कहलाते हैं? ग्रहिकाएं कहलाते हैं, एस्ट्रॉयड कहलाते हैं। नेक्स्ट है, ये दिया है ग्रहिकाएं, लघु ग्रह या एस्ट्रॉयड। ये चट्टानों और धातुओं से बने होते हैं। इनका आकार सूक्ष्म कण मतलब बिल्कुल छोटे आकार से लेकर के कई किलोमीटर व्यास वाले गोले तक के हो सकते हैं। इनकी कक्षाएं जो हैं वो अलग-अलग होती हैं, भले ही ये इतने छोटे हैं लेकिन इनकी जो कक्षाएं हैं वो नियत हैं। क्यों नियत हैं? गुरुत्वाकर्षण के कारण, ठीक है। और ये अत्यधिक लंबी दूरी तक फैले रहते हैं, मतलब आपने देखा होगा आपने इमेज के माध्यम से, तो ये बहुत दूरी तक फैले रहते हैं और एक झुंड का निर्माण ही कर लेते हैं, तो आपके एस्ट्रॉयड कहलाते हैं। नेक्स्ट है, हैली धूमकेतु कितने वर्षों के बाद दिखाई देता है? तो ये सबको पता होता है, लगभग छिहत्तर वर्षों के बाद दिखाई देता है। ऐसा माना जाता है, कुछ विद्वान मानते हैं कि जो धूमकेतु होते हैं वो लंबे अंतराल के बाद दिखते हैं, लेकिन इनका जो दिखने का समय है वो निश्चित नहीं होता, लेकिन दिखते जरूर हैं। तो हैली धूमकेतु अंतिम बार उन्नीस सौ छियासी में देखा गया था और अब यह छिहत्तर वर्ष के बाद दिखेगा, तो कब दिखेगा पुनः? दो हज़ार बासठ में। तो पूछ सकते हैं कि हैली नामक धूमकेतु अंतिम बार उन्नीस सौ छियासी में दिखाई दिया था, तो अब कब दिखाई देगा? तो दो हज़ार बासठ में। कितने वर्ष बाद? छिहत्तर वर्ष बाद, ठीक। नेक्स्ट है, क्षुद्र ग्रहों के टुकड़े व धूमकेतु के द्वारा पीछे छोड़े गए धूल के कण को क्या कहते हैं? तो जो क्षुद्र ग्रह हम अभी पढ़ते आ रहे हैं, जैसे प्लूटो है, तो इनके जो टुकड़े होते हैं, इनमें जब विस्फोट होता है तो टुकड़े इनके बिखर जाते हैं। और धूमकेतु जो अभी हमने पढ़ा, पीछे छोड़े गए धूल के कण, मतलब धूल के कण ये छोड़ते हुए चलते हैं, मतलब ये गति कर रहे हैं, तो जो धूल के कण ये पीछे छोड़ते हैं उनको क्या कहा जाता है? तो उनको उल्का कहा जाता है, मीटरस कहते हैं, ठीक है। तो ये दिया है कि उल्का क्या कहलाते हैं। ये हमारा जब हमने सेशन लिया था तो वहाँ छूट गया था ये टॉपिक, तो ये याद रख लेंगे। उल्का प्रकाश की चमकीली धारी के रूप में दिखाई देते हैं, जो आकाश में क्षण भर के लिए दमकते हैं और फिर लुप्त हो जाते हैं। उनका एक क्षुद्र ग्रहों के टुकड़े व धूमकेतु द्वारा पीछे छोड़े गए धूल के कण उल्का पिंड कहलाते हैं। नेक्स्ट, पहले हम क्या मान लेते थे, जब भी ये क्षण भर के लिए दिखते थे तो कहते थे टूटता हुआ तारा। यह एक भ्रांति है, ये बिल्कुल गलत है, ठीक है, इसे टूटता तारा नहीं कहते। नेक्स्ट है, उपसौर की घटना कब होती है? तो आपको बताया था एक होता है आपका अपसौर और एक होता है उपसौर। आखिर ये कहलाते क्या है? तो जो पृथ्वी है ये सूर्य की परिक्रमा कर रही है, ठीक है, तो ये हमारा सूर्य मान के चलेंगे हम, ये सूर्य हो गया हमारा और ये हमारी पृथ्वी है, ठीक है। तो ये इसकी परिक्रमा करती है, तो कभी तो इसके नज़दीक होगा एक पार्ट और एक दूर भाग होगा, ठीक है। और जब ये पार्ट पास में आएगा तो ये दूर हो जाएगा। तो जब हमारा जो उपसौर की घटना कब घटित होती है, तो जब हमारी सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी कम होती है, मतलब सबसे कम होती है, तो उस समय की जो घटना होती है वो उपसौर कहलाती है और ये घटना तीन जनवरी को होती है, ठीक है। एक होता है अपसौर, क्या होता है? अपसौर। अब अपसौर की घटना कब होगी? तो अपसौर मतलब जब पृथ्वी और सूर्य के बीच सबसे अधिक दूरी होती है तो उस घटना को अपसौर कहते हैं और ये चार जुलाई को पड़ती है। तो ये दोनों चीज़ें याद रखेंगे। ये दिया है पूरा उपसौर क्या कहलाता है, उपसौर की घटना तीन जनवरी को, उप, उप में ऊ आ गया मतलब ये तीन आप देखेंगे, और उपसौर छोटा है मतलब जनवरी पहले आती है, फिर इसके बाद चार जुलाई, ठीक है। तो ये अपसौर, अपसौर बड़ा होता है तो चार भी बड़ा है और जुलाई बाद में आता है, ठीक है। इस तरीके से किसी भी तरीके से याद रखें आप। तीन जनवरी पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा कैसे कर रही है? दीर्घवृत्तीय कक्षा में, जिसके एक फोकस पर क्या होता है? सूर्य, और दूसरी तरफ आपकी पृथ्वी होती है। जब पृथ्वी सूर्य के अत्यधिक पास होती है मतलब नज़दीक होती है, तो केवल इतना भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि जब पृथ्वी सूर्य के अत्यधिक पास होती है तो वह घटना क्या कहलाती है? तो उपसौर कहलाती है। फिर कहेंगे पृथ्वी सूर्य के अत्यधिक पास होती है तो यह घटना उपसौर कहलाती है। ये कब घटित होती है? तो तीन जनवरी को होती है, ठीक है। कहीं से भी क्वेश्चन पूछ ले, आपको सारे क्वेश्चन क्लियर रखने हैं, ठीक है। तो उसे उपसौर कहते हैं। ये स्थिति तीन जनवरी को होती है, अर्थात तीन जनवरी को पृथ्वी सूर्य के सबसे निकट, और ये जो दूरी होती है सबसे निकट की, ये चौदह दशमलव सत्तर करोड़ किलोमीटर होती है, ठीक। नेक्स्ट, अपसौर की घटना कब होती है? तो अभी आपको बता दिया चार जुलाई, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है।
चार जुलाई पृथ्वी जब सूर्य के सबसे दूर होती है उसे अपसौर, और ये घटना चार जुलाई को होती है। और ऐसी स्थिति में पृथ्वी और सूर्य के बीच की जो दूरी है वो पंद्रह दशमलव इक्कीस करोड़ होती है। अब यहाँ से एक क्वेश्चन और बन सकता है कि अपसौर और उपसौर की जो दूरी होती है इनमें कितने का अंतर होता है, तो ये आप अंतर निकाल के देख लें एक बार, ठीक है, या फिर आप डिटेल वाले वीडियो देख लें, वहाँ बताया हुआ है। नेक्स्ट है, अब ये आपकी जो उपसौर और अपसौर की घटना होती है इनको मिलाने वाली एक काल्पनिक रेखा होती है जो सूर्य के केंद्र से गुजरती है, तो उसे क्या कहते हैं? तो ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपका। तो पूछ लेते हैं कि उपसौर और अपसौर को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा क्या कहलाती है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एपसाइड रेखा उसे कहते हैं। अब आपको बता दें कि यह ना केवल mptet के लिए बल्कि आपके जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं जहाँ भी साइंस आनी है, ये वहाँ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है, ए हो गया आपका एपसाइड रेखा। नेक्स्ट, जब सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है तो कौन सी घटना होती है? मतलब आपका चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण से क्वेश्चन बनते हैं, तो ये हमने वहाँ पर नहीं डिस्कस किए थे, तो इसको हम क्वेश्चनों के माध्यम से कवर कर लेते हैं, ठीक है। तो आपको चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण याद रखना है कि कब होता है, ठीक। तो जब सूर्य और पृथ्वी के बीच में क्या होता है कि ये हमारा सूर्य है, ठीक है, मतलब एक तरफ आपका सूर्य होता है और एक तरफ होती है आपकी पृथ्वी, और जब बीच में इसमें क्या होता है, चंद्रमा आ जाता है, तो चंद्रमा की वजह से सूर्य का चमकदार भाग हमें पृथ्वी से दिखाई नहीं देता है। तो ये घटना क्या कहलाती है आपकी, ये कहलाती है सूर्य ग्रहण। क्या? सूर्य ग्रहण। अब ये सूर्य ग्रहण क्या होता है, तो आप यहाँ देख लें कि जब कभी भी दिन के समय में, मतलब दिन के समय की बात है, ठीक है, तो जब कभी भी दिन के समय सूर्य और पृथ्वी के बीच क्या आ गया, चंद्रमा आ गया, तो चंद्रमा के आ जाने से सूर्य की जो चमकदार सतह है वो हमें दिखाई नहीं पड़ती है, तो इस स्थिति को सूर्य ग्रहण कहते हैं। और जब सूर्य का एक भाग छिप जाता है, क्या छिप जाता है, तो उसे आंशिक सूर्य ग्रहण, और जब पूरे का पूरा सूर्य ही कुछ क्षणों के लिए छिप जाता है तो उसे पूर्ण सूर्य ग्रहण कहते हैं। अब आपसे पूछ ले कि पूर्ण सूर्य ग्रहण हमेशा कब होता है, तो अमावस्या को होता है, न्यू मून को होता है। अब एक क्वेश्चन आपसे पूछता है कि न्यू मून को घटित होने वाली घटना कौन सी है, तो वो चंद्र ग्रहण है। ऐसा हिंदी में लिख करके पूछ लेते हैं कि न्यू मून को, ठीक है। और एक पूछता है blood moon, B L double O D, blood moon, तो ब्लड मून को जो घटना होती है वो आपकी चंद्र कौन सी, चंद्र ग्रहण होता है। तो ये दोनों क्वेश्चन याद रखेंगे, न्यू मून और ब्लड मून। नेक्स्ट है, जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाती है, जब सूर्य और चंद्रमा के बीच में यहाँ पर आपकी पृथ्वी आ जाती है तो कौन सी घटना होती है, तो वो चंद्र ग्रहण कहलाता है। ये दिया है कि जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाती है तो सूर्य की पूरी रोशनी चंद्रमा पर नहीं पड़ पाती, तो चंद्र ग्रहण पड़ता है, और चंद्र ग्रहण हमेशा पूर्णिमा की रात्रि में होता है, याद रखेंगे, ठीक है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन, अब तक खोजे जा चुके तारामंडलों में सबसे बड़े तारामंडल का नाम क्या है? तो सबसे बड़ा तारामंडल है आपका सेंटारस। अब तक कितने तारामंडलों की खोज हो चुकी है? तो 89 तारामंडल वर्तमान में हैं, जिनमें सबसे बड़ा है सेंटारस। और सेंटारस जो है इसमें कितने तारे हैं? चौरानवे तारे हैं, ठीक है। अब देख लें कि तारामंडल क्या होता है। तो आकाश में अनेक धुंधले तारे दिखाई देते हैं। अब तारे हमने आपको पढ़ा दिया है कि कैसे इनका निर्माण होता, कैसे इनका अंत होता है। लाल दानव तारा क्या कहलाता है, अभिनव तारा क्या होता है, विस्फोटी तारा किसे कहते हैं, जीवाश्म तारा क्या है। तो आप, आप क्वेश्चनों के माध्यम से यदि पढ़ना चाहते हैं तो प्रैक्टिस सेट फर्स्ट लगा लें या फिर आप डिटेल वाले वीडियो देख लें, ठीक है। तो आकाश में अनेक धुंधले तार, तारे दिखाई पड़ते हैं, परंतु उनमें कुछ चमकीले तारों के समूह भी होते हैं जिनमें कुछ विशेष आकृतियां पाई जाती हैं। इन्हें हम तारामंडल कहते हैं। अभी तक नवासी तारामंडलों की पहचान की गई है। इनमें सबसे बड़ा तारामंडल है आपका सेंटारस, इसमें चौरानवे तारे हैं। नेक्स्ट है, अब तक खोजे जा चुके सबसे आ, आ, मतलब तारामंडलों में सबसे छोटा तारामंडल, मतलब एक क्वेश्चन ऐसा नहीं पूछा जाता, आपसे पूछ लेता है कि एट्टी सॉरी सिक्सटी एट तारे किस मंडल में स्थित हैं, तो वो होता है आपका हाइड्रा, ठीक है। नेक्स्ट है, ऊर्सा मेजर और ऊर्सा माइनर एक क्या है? तो ये आपके तारामंडल है, इसे तारे मंडल को ही नक्षत्र मंडल कहते हैं। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब एक क्वेश्चन पूछता है, हिंदी में आपको लिख के देता है कि ऊर्सा मेजर, क्या ऊर्सा मेजर किस तारे मंडल का दूसरा नाम है? तो ये आपके सप्तऋषि का दूसरा नाम है। क्या सप्तऋषि का दूसरा नाम है आपका ऊर्सा मेजर। और एक होता है ऊर्सा माइनर, तो ये लघु सप्तऋषि का दूसरा नाम है, आप याद रखेंगे। और ऊर्सा माइनर को ही ध्रुव मत्स्य तारा कहते हैं, ठीक, ये भी याद रखना है आपको। नेक्स्ट है, ग्रीष्म काल में रात की पहले पहर में दिखने वाली प्रसिद्ध तारामंडल को किस नाम से जाना जाता है? तो हमने देखा है कि रात्रि का जो पहला पहर होता है उसमें जब हम आकाश की तरफ देखते हैं तो हमें सात तारों का समूह दिखाई देता है। कैसा? सात तारों का इस तरीके से एक आकृति बनी हुई दिखाई देती है, तो उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे सप्तऋषि तारामंडल कहते हैं। नेक्स्ट है, ग्रेट बियर कहा जाने वाला तारामंडल कितने तारों से मिलकर बना है? तो एक तो ये पूछ लेगा कि ग्रेट बियर क्या है, तो यह एक तारामंडल है, और ये कितने तारों से मिलकर बना है? तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। ये सात तारे मंडलों से मिल, सॉरी तारों से मिलकर के बना है। तो यहाँ पर हमने दो तीन क्वेश्चन एक्स्ट्रा लिए हैं। ओरियन तारामंडल को अन्य किस नाम से जाना जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। ओरियन क्या है? एक तारामंडल है। इसका दूसरा नाम क्या है? तो इसका दूसरा नाम है हंटर। क्या है? हंटर। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊर्सा मेजर और ऊर्सा माइनर क्या है? तो यह एक आपका तारामंडल है, हमने देख लिया है, इसी को नक्षत्र मंडल या सप्तऋषि कहते हैं। रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है।
आई होप आपको सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ में आए होंगे और यहाँ पर एक क्वेश्चन के माध्यम से हम आपको बहुत सारे क्वेश्चन कवर करवाने का प्रयत्न करते हैं। यदि आपको क्लास पसंद आती है तो लाइक शेयर ज़रूर करते चलें और यदि आपका कोई कमेंट्स या कोई क्वेश्चन या आपकी जो प्रतिक्रिया होती है वो आप कमेंट्स में व्यक्त कर सकते हैं। और आप सारे सेशन ज़रूर देखें क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन होते हैं। पहले आप पूरा टॉपिक कवर कर लें, इसके बाद क्वेश्चन लगाएं। और हमारा जो दूसरा टॉपिक दिया गया है सिलेबस में मापन, वो हम मतलब पढ़ रहे थे तो उसकी क्लास शायद चार क्लासें हो चुकी हैं। कल उसकी लास्ट क्लास रखेंगे ताकि आपका जो मापन है वो पूरा कंप्लीट हो जाए। इसके बाद नेक्स्ट जो आपका टॉपिक दिया है वो स्टार्ट कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पर इसके भी हम प्रैक्टिस सेट लगा लेंगे कि मापन से क्या कुछ क्वेश्चन बन सकते हैं, क्या न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। और यदि टाइम मिलेगा तो आपको सीडीपी जो आपका है, जो दस नंबर का आना है, उसके जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन जाते हैं, मतलब जो टॉपिक इम्पोर्टेंट होते हैं, जैसे जीन पियाजे है, वाइगोत्स्की है, ठीक है, अधिगम अक्षमता से एक क्वेश्चन आता है, तो ये जो बहुत ही इंपॉर्टेंट जहाँ से क्वेश्चन आने ही है तो वो हम डिस्कस कर लेंगे। अब जो आपका सीडीपी है वो आपको बहुत डीपली पढ़ने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो इम्पोर्टेंट आपके टॉपिक हैं वहीं से क्वेश्चन उठा करके पूछे जाएंगे। दस क्वेश्चन आपके आने हैं और सिलेबस आपका पूरा का पूरा तीस नंबर वाला दिया गया है, ठीक है। तो आपको अच्छे से सारे सब्जेक्ट को कवर करते हुए चलना है, ठीक है। एक एक नंबर यहाँ पर इंपॉर्टेंट होता है। आपने देखा होगा अभी वर्ग तीन में पॉइंट से बच्चे यदि एक पॉइंट आगे पीछे हैं तो हज़ारों मतलब आ, अंक आगे और सॉरी हज़ार नंबर आगे पीछे हो जाते हैं, ठीक है। तो आप सोच सकते हैं कंपटीशन बहुत अधिक है, तो अच्छी तैयारी आपको करनी पड़ेगी, ठीक है। Thank you.